नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम भारतीय समाज के अंतर्गत परिवार के बारे में चर्चा करेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि परिवार क्या होता है, क्योंकि हम सभी किसी न किसी रूप में परिवार के सदस्य हैं। हम सब एक परिवार के अंदर रहते हैं। हर परिवार का रूप अलग अलग तरह का होता है। परिवार मानव समाज के संगठन की प्राथमिक इकाई है, जो अंग्रेजी भाषा के Family शब्द से बना है। ऐसा कोई व्यक्ति नहीं होगा जो परिवार से परिचित नहीं होगा, क्योंकि या तो हम जन्म से या गोद किसी न किसी रूप में किसी न किसी परिवार के सदस्य होते हैं, क्योंकि प्रत्येक बालक जो किसी न किसी माँ बाप की संतान होती है और वो माँ बाप और वो परिवार, माँ बाप और वो बच्चा एक परिवार होता है। परिवार से अर्थ माता पिता और उनकी संतानें जो एक स्थान पर अथवा अलग अलग रहते हैं। विभिन्न समाजशास्त्रियों ने इनकी तरह तरह की परिभाषाएँ दी हैं अपने अपने शब्दों में। जैसे कि डी एन मजूमदार के अनुसार परिवार उन व्यक्तियों का एक समूह है जो एक ही छत के नीचे रहते हैं, जो रक्त संबंधी सूत्रों से संबंध रहते हैं तथा स्थान, हित तथा पारस्परिक कृतज्ञता के आधार पर समान होने की भावना रखते हैं। हर समाजशास्त्री ने अपने अपने तरीके से अपने अपने शब्दों में परिभाषाओं को दिया है। अगर हम एक अन्य समाजशास्त्री की बात करें तो लूसी मेयर, जिन्होंने परिवार के लिए कहा है कि परिवार एक गृहस्थ समूह है जिसमें माता पिता और संतान साथ साथ रहते हैं। इनके मूल रूप से दंपति और उनकी संतानें इसमें रहती हैं। चूँकि परिवार एक समूह है और मानव का स्वभाव होता है कि वह एक समूह में रहे, ऐसा कोई इंसान नहीं है जो अकेला रहना चाहे या अकेला रहना पसंद करता हो या दुनिया में अकेला रहता हो। हम किसी न किसी रूप में किसी न किसी समूह के सदस्य होते हैं और परिवार भी एक समूह है जिसका प्रत्येक व्यक्ति सदस्य होता है। अगर हम भारत के संदर्भ में बात करते हैं तो भारत में भी परिवार के कई प्रकार पाए जाते हैं। विभिन्न विद्वानों ने अपने अपने हिसाब से उनका वर्गीकरण किया है। भारत जैसा देश इतना विशाल देश है कि वहाँ परिवार किसी न किसी रूप में किसी न किसी समाज में मिलते हैं। परिवारों का वर्गीकरण अलग अलग समाजशास्त्रियों ने अलग अलग प्रकार से किया है। हम मुख्यतः कुछ वर्गीकरण पर चर्चा करेंगे।
तो परिवार के प्रकार के आधार पर हम पहले बात करेंगे सदस्यों की संख्या के आधार पर परिवार के प्रकार। भारत की जनगणना रिपोर्ट उन्नीस सौ इक्यावन में परिवार का जो वर्गीकरण किया गया था, वो परिवार के सदस्यों की संख्या के आधार पर किया गया था, जिन्हें चार भागों में बांटा गया था। अगर सदस्यों की संख्या एक से तीन है तो उन्हें छोटा परिवार माना गया। यदि चार से छः है तो उन्हें मध्यम परिवार माना गया। यदि सात से नौ है तो उसे बड़ा परिवार माना गया और यदि दस या उससे अधिक हैं तो उसे बहुत बड़ा परिवार माना गया। यदि हम वर्तमान परिप्रेक्ष्य में अगर देखते हैं, वर्तमान समय में तो हमें अधिकतर छोटा परिवार देखने को मिलेगा, जिसमें पति पत्नी उनके एक या दो बच्चे होते हैं। यदि हम इससे थोड़े से समय पहले की, यानी हम आज से 20 या 25 साल पहले देखते हैं तो हमें मध्यम परिवार देखने को मिला करते थे, जिसके अंदर पति पत्नी और उनके चार बच्चे होते थे। वर्तमान में भी ऐसे परिवार देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि जिसमें पति पत्नी, उनके बच्चे और बच्चों के दादा दादी, यानी छः छः सदस्य भी हो सकते हैं। लेकिन अधिकांशतः वर्तमान में जो प्रचलन है, जो शहरीकरण जो हुआ है, निजीकरण जो हुआ है, आजकल पूंजीवादी जो समाज है, उस समाज के अंदर परिवार का आकार छोटा होता जा रहा है और प्रत्येक परिवार में अधिकांशतः या तो दो पति पत्नी या फिर उनका एक बच्चा और या फिर उनके दो बच्चे। कहने का तात्पर्य यह है कि परिवार आज तक दो, आजकल दो से लेकर चार सदस्यों के बीच में सिमट गया है। एक दूसरा प्रकार जो है वो दंपतियों की संख्या के आधार पर उनको बांटा गया है। तो दंपति की संख्या के आधार पर जो एक परिवार का एक प्रकार है वो है केंद्रीय या नाभिक परिवार। अगर परिवार में केवल पति पत्नी और उनकी अविवाहित संतानें हों तो उसे एकाकी परिवार मानते हैं। परिवार में केवल दंपति भी हो सकते हैं, यह आवश्यक नहीं है कि संतान हो। वर्तमान में भौतिकवाद, व्यक्तिवाद, पूंजीवाद, संचार के साधन, आधुनिक शिक्षा, मॉडर्नाइजेशन, आधुनिकीकरण, इनकी वजह से नाभिक परिवार जो हैं वो अधिकतर बढ़ते जा रहे हैं और भारत में भी इन परिवारों का प्रतिशत दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। इसी में एक प्रकार जो है वो है संयुक्त परिवार। संयुक्त परिवार के अंतर्गत हम देखेंगे कि उसके अंदर जब कोई दो या दो से अधिक नाभिक परिवार रहते हैं, यानी कि जिसमें दो से अधिक पीढ़ी रहती हैं, पति पत्नी, उनके माता पिता, पति पत्नी के बच्चे, यदि वो एक साथ रहते हैं तो उसे संयुक्त परिवार कहा जाता है। तो हम दंपति के आधार पर ये जो हमने वर्गीकरण किया है, इसमें दंपति दो हो गए, एक तो माता पिता, एक उनके माता पिता, यानी उनके माता दादा दादी एक दंपति, माता पिता एक दंपति और उनके बच्चे। तो दंपतियों के आधार पर नाभिक परिवार और संयुक्त परिवार दो भागों में हम इनको बांट सकते हैं। इसी प्रकार से अगर हम तीसरे प्रकार की बात करते हैं तो परिवार का वर्गीकरण निवास के आधार पर भी किया गया है। निवास के आधार पर परिवार को छह भागों में बांटा गया है। यानी कि आप कहाँ निवास करते हैं? आप अपने पिता के घर निवास करते हैं, अपनी माता के घर निवास करते हैं, मामा के घर निवास करते हैं, कहाँ आप निवास करते हैं उस निवास के आधार पर इन्हें छह भागों में बांटा गया है। अगर हम पहले भाग पहले प्रकार की बात करते हैं तो यानी कि पितृस्थानीय परिवार। यदि विवाह के बाद वधू अपने वर के माता पिता के घर जाकर रहती है, वहीं अपना जीवन व्यतीत करती है और उसे अपना घर समझती है, तो वह पितृस्थानीय परिवार माना जाएगा। भारत के अंदर ऐसे परिवार हिंदू और मुस्लिम दोनों समाजों में देखने को मिलते हैं। इसी के अंतर्गत एक है मातृस्थानीय परिवार। यदि प्रथा के अनुसार वर अपने माता पिता का घर विवाह के बाद छोड़ देता है और वधू के साथ उसके माता पिता के घर रहने चला जाता है तो वह मातृस्थानीय परिवार माना जाएगा। यानी जो वधू, पहले क्या था कि वधू अपने ससुर के घर रहने जा रही थी, अब वधू स्वयं के घर जाके रह रही है तो उसे बोलेंगे मातृस्थानीय परिवार। इसी में तीसरा जो भाग है वह है मामा स्थानीय परिवार। इन परिवारों के अंतर्गत विवाह के बाद विवाहित दंपति वर के मामा के साथ उनके पास रहने के लिए चला जाता है। यानी कि पति पत्नी दोनों ही ना अपने पिता के घर जाते हैं ना अपने माता के घर, यानी वर भी अपने माता पिता के घर नहीं जाता और वधू भी अपने माता पिता के घर नहीं जाती, बल्कि वे अपने वर के, वर जो है वो अपने मामा के घर रहने के लिए चला जाता है। तो इस स्थिति में जब वह मामा के घर निवास करते हैं तो इसे मामा स्थानीय परिवार कहा जाएगा। इसी के अंतर्गत चौथे प्रकार का हम बात करेंगे, वह है द्विस्थानीय परिवार। इस परिवार में दंपति को यह अनुमति होती है कि वो अपने किसी भी माता पिता के, यानी कि वर और वधू दोनों ही अपने माता, यानी वधू भी अपने माता वधू के माता पिता के पास भी रह सकते हैं और वर के माता पिता के पास भी रह सकते हैं। यानी दोनों तरफ के माता पिता के पास अनुमति होती है कि वो किसी के पास भी रह सकते हैं। जब ऐसी स्थिति होती है तब माता पिता की परिस्थिति, उनकी धन दौलत के आधार पर यह तय होता है कि माता स्थानीय पिता स्थानीय वो किसके पास रहेंगे। तो ऐसी स्थिति जब होती है तो उसे द्विस्थानीय परिवार कहते हैं। पांचवा जो भाग है वह है नूतन स्थानीय परिवार। यह आजकल सबसे ज़्यादा प्रचलित है जब नवविवाहित दंपति विवाह के बाद अपने माता पिता के घर न जाकर एक नए घर में जाकर रहते हैं। यह पश्चिमी समाज की देन है। पश्चिमी समाज में यह प्रचलन ज़्यादा है कि वर और वधू अपने घर में न रहकर एक नए घर में जाकर निवास करते हैं शादी के बाद, तो उसे बोलेंगे नूतन स्थानीय, यानी एक नए घर में निवास करना। भारत में यहाँ पे थोड़ी सी परंपरा ये कम है, परंतु है, कुछ कुछ स्थानों पर यह परंपराएं पाई जाती हैं। छठे भाग की अगर हम बात करते हैं मातृ पितृ स्थानीय परिवार।
कुछ समाजों के अंदर विवाहित दंपति विवाह के प्रारंभिक पहले साल में या जब तक वधू के बच्चा ना हो जाए तब तक वह वधू के माता पिता के पास में रहते हैं और उसके बाद स्थायी रूप से वर के माता पिता के घर रहने के लिए चले जाते हैं। तो इस प्रकार के परिवारों को मातृ पितृ स्थानीय परिवार कहा जाता है। चौथा प्रकार है सत्ता के आधार पर वर्गीकरण। प्रत्येक समाज में परिवार के अंदर एक मुखिया होता है और वह मुखिया या तो सबसे बड़ा पुरुष होता है या सबसे बड़ी स्त्री होती है। तो ये आधार तय करता है कि कौन सा परिवार है। पहला होगा पितृसत्तात्मक परिवार। यदि सत्ता परिवार के सबसे बड़े पुरुष के हाथों में है तो वह परिवार पितृसत्तात्मक परिवार कहलाएगा, क्योंकि उस पुरुष को सारे निर्णय लेने का अधिकार है और उन निर्णयों की पालन प्रत्येक परिवार का प्रत्येक सदस्य करता है। दूसरा है मातृसत्तात्मक परिवार। यदि परिवार की सबसे बड़ी स्त्री को सत्ता दे दी जाए और परिवार का प्रत्येक सदस्य उस निर्णय को माने और वह महिला सारे निर्णय लेती है और वो उस निर्णय को परिवार का प्रत्येक सदस्य मानता है तो वह मातृसत्तात्मक परिवार होगा। भारत के अंदर अधिकांशतः पितृसत्तात्मक परिवार देखने को मिलते हैं। बहुत सारे आदिवासी समाज हैं जिनके अंदर मातृसत्तात्मक परिवार भी देखने को मिलते हैं। अब हम पाँचवें पॉइंट की बात करेंगे, वंश के आधार पर वर्गीकरण। परिवारों को वंश के आधार पर भी बांटा गया है। वंश के आधार पर इन्हें तीन भागों में बांटा गया है। पहला भाग अगर हम बात करते हैं तो पितृ पितृवंशीय परिवार। वह परिवार जो पिता के वंश के आधार पर चलता है, यानी कि पिता से पुत्र को और पुत्र से उसके पुत्र को, यानी वंश परंपरा चलती रहती है और पिता से पुत्र को उनके गोत्र और उसके पुत्र को उसका गोत्र प्राप्त होता है, यानी कि जो सरनेम जो होता है, गोत्र जो होता है, वो पिता के आधार पर जब मिलता है तो वह पितृवंशीय परिवार कहलाता है। इसी का एक भाग है मातृवंशीय। जब वंश परंपरा परिवार की माता से पुत्री की ओर चलती है, यानी माता का वंश उसकी पुत्री आगे बढ़ाती है, वहाँ पर पुरुष का महत्व नहीं होता है, तो इस प्रकार के परिवारों को मातृवंशीय परिवार कहते हैं। इस प्रकार के परिवार भी आदिवासी जनजातियों में देखने के लिए मिलता है। अगर हम दक्षिणी भारत के मालाबार के नायर समाज को देखें तो वहाँ पर इस प्रकार की मातृवंशीय परंपरा पाई जाती है। इसी का एक तीसरा भाग है द्विवंशीय परिवार। जब वंश परंपरा पिता से पुत्र अथवा पुत्रियों के हाथों में चली जाती है, यानी माता से पुत्र या पुत्रियों के हाथों में चलती है, यानी उनके पास विकल्प होता है कि आप इसमें से क्या चुनना चाहेंगे। तो ऐसी अगर स्थिति होती है तो उसे द्विवंशीय परिवार कहते हैं। ऐसे परिवार बहुत ही कम देखने को मिलते हैं, कुछ आदिवासी इलाकों में इस प्रकार के परिवार देखने को मिलते हैं। छठा पॉइंट है कि हम उत्तराधिकार के आधार पर भी परिवारों का वर्गीकरण किया गया है, यानी कि उत्तराधिकार किसे मिलता है, तो इसे दो भागों में बांटा गया है। एक है पितृमार्गी परिवार और दूसरा है मातृमार्गी परिवार। यानी जब संपत्ति आदि का बंटवारा जब होता है तो वो संपत्ति का अधिकार किसे प्राप्त होता है? यदि पिता से पुत्र को प्राप्त होता है तो वह पितृमार्गी परिवार है, यदि वो माता से पुत्री को प्राप्त होता है तो वह मातृमार्गी परिवार होता है। मातृमार्गी जो परिवार है वो साधारणतः आदिवासी इलाकों में देखने को मिलता है। अगर हम चाहें तो भारत के मालाबार के जो नायर, मुसलमान, खासी, गोरा आदि परिवार इस प्रकार के आपको उदाहरण देखने को मिलेंगे। इस प्रकार से परिवारों को अलग-अलग उनकी व्यवस्थाओं के आधार पर अलग-अलग उनका वर्गीकरण किया गया है ताकि हम उन्हें आसानी से समझ सकें। हर परिवार की एक व्यवस्था होती है और भारतीय समाज में अलग-अलग समाजों में अलग-अलग तरह के परिवार देखने को मिलते हैं और उनको अलग-अलग वर्गीकरण किया गया है। धन्यवाद।